नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 10 अप्रैल 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, फर्स्ट आर्टिकल तो है New Education Policy के बेसिस पे न्यू एजुकेशन सिस्टम तैयार करने की बात की जा रही है, जिसमें आप ह्यूमैनिटी, आर्ट्स हो गई, कॉमर्स हो गई या फिर साइंस हो गई, इनमें से जो भी आपकी चॉइस हो वो आप सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते हो। तो उससे संबंधित आर्टिकल है एजुकेशन का। दूसरा, ऑपोजिशन के क्या अधिकार होने चाहिए, उससे संबंधित आर्टिकल है। तीसरा, इंडिया अभी जिस तरीके से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स के लिए नेगोशिएट कर रहा है अलग अलग कंट्रीज के साथ में, यूरोपियन यूनियन, ऑस्ट्रेलिया, इनके साथ में, तो उसमें ये देखने वाली बात है कि इंडिया ने ट्रेड इन्वेस्ट ट्रेड से रिलेटेड जो एग्रीमेंट्स किए हैं उनमें तो इंटरनेशनल लॉज हैं उनको फॉलो किया है, पर जब बात आती है इन्वेस्टमेंट की तब बोला इंडिया ने डोमेस्टिक लॉज को अप्लाई करने की बात की है। तो बोले यहाँ पर जो है वो 1991 से पहले का जो सिनेरियो इंडिया में चलता था, बोला उसका एक सेंस देखने को मिलता है जो कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट को कम कर सकता है, कम कर सकता है मतलब राइटर यूं बोल रहा है कि ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम कर सकता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स में। देखेंगे हम इसको पूरा। और एक हम समझेंगे कि हम हमारी इकोनॉमी में फिशरी का जो एक कंट्रीब्यूशन है उसको हम कैसे राइज कर सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे में हमारे पास में ये आर्टिकल्स हैं, अब एक एक करके इनको देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है अ न्यू क्लासरूम। देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी कुछ दिनों पहले एक एक्सपर्ट पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया और उस एक्सपर्ट पैनल ने अपने रिकमेंडेशंस दी हैं जिसमें स्कूल एजुकेशन सिस्टम में जो भी कमियां हैं उसको करेक्ट करने के लिए कहा गया है। ठीक है, इसमें एक ड्राफ्ट रिलीज हुआ है, प्री ड्राफ्ट, ड्राफ्ट नहीं प्री ड्राफ्ट, कि हाँ भाई एक बार थोड़ा सा डिस्कशन हो जाए, कोई इंप्रूवमेंट लेकर आना है, कोई चेंज लेकर के आना है, फिर उसके बाद में एक ड्राफ्ट और आएगा, फिर उसमें करेक्शन का स्कोप और रहेगा। तो बेसिकली ये ड्राफ्ट प्री ड्राफ्ट किस चीज़ का है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के फ्रेमवर्क पे बेस्ड। ठीक है, जिसमें फीडबैक रिकमेंडेशन ये डिमांड की गई है। अब इसमें देखो जो सीनियर सेकेंडरी स्टूडेंट्स हैं उनको कैसे हम एक आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस सब्जेक्ट के मिक्स को दिला करके और उनको एक परफेक्ट, कहते हैं ना कि परफेक्ट ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट कर सकें। ठीक है, तो ये बेसिकली एक फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी लाने की बात यहाँ पर की जा रही है, क्योंकि साइंस में आप देख सकते हो या तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी फिक्स, इसके अलावा दूसरा नहीं। कॉमर्स में फिक्स सब्जेक्ट है, अकाउंटेंसी हो गई, बीएसटी हो गई, ठीक है, इकोनॉमिक्स हो गई, या कुछ गिनती के सब्जेक्ट हैं जो आप ले सकते हो। आर्ट्स में है, इसमें स्ट्रीम आपकी वैरायटी बहुत सारी मिलती है ह्यूमैनिटीज़ में। अब होता क्या है कि साइंस लेकर के कोई स्टूडेंट अगर पढ़ के बाहर आए या साइंस के सब्जेक्ट को कोई पढ़े उस और उसको ये नहीं पता कि अगर मैं इस सब्जेक्ट में जो कुछ भी मैंने लर्न किया है उसको मैं मेरी लाइफ में ह्यूमैनिटी के वेलफेयर के लिए कैसे अप्लाई कर सकूंगा, तो फिर वो सब्जेक्ट कहीं ना कहीं एक थ्योरी रह जाती है और एक स्टूडेंट जो परफेक्ट मैनर में डेवलप हो सकता था वो डेवलप नहीं हो पाता। तो इसलिए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की अप्रोच थी कि क्यों ना हम मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के बेसिस पे हायर हायर सेकेंडरी जो, जो स्कूल एजुकेशन है वहीं से स्टूडेंट को इस तरीके से तैयार करें, एक इंडिविजुअल को इस तरीके से तैयार करें जो कि कैपेबल हो, जो कि चैलेंजेस को टैकल करने वाला हो। ठीक है, तो अब देखो बात ऐसी है, ये जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है इसमें स्टूडेंट्स की कैपेबिलिटी को असेस करने के लिए कहा गया है कि दसवीं बारहवीं के जो बोर्ड एग्जाम्स हैं जो कि साल के एंड में जाकर के होते हैं, अब उसकी बजाय चार साल के पीरियड में आप डिफरेंट टाइम्स में एग्जाम कंडक्ट कराओगे। इससे बेनिफिट ये होगा कि एक इंडिविजुअल रटने की बजाय एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कुछ चैप्टर्स को समझेगा, उसके हिसाब से एग्जाम देगा, आगे बढ़ेगा। इससे क्या होगा कि एकदम से बर्डन भी नहीं आएगा और चैप्टर्स को लर्न करने में भी बच्चे को प्रॉब्लम नहीं आएगी। नहीं तो क्या होता है, आपको पता है बोर्ड एग्जाम के टाइम पे कितना प्रेशर होता है, उस प्रेशर में फिर केवल रटते हैं कि कैसे पास हो सकते हैं, बजाय इसके कि चैप्टर को समझाना और उस चैप्टर की जो एप्लीकेबिलिटी है लाइफ में उसको समझाना, फिर उसका एग्जाम हो जाना छोटे छोटे पीरियड के बाद में, तो वो एक ज़्यादा अच्छी बात रहने वाली है, ये यहाँ पर एडिटर बोल रहे हैं। तो टारगेट है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में जो होलिस्टिक एजुकेशन की बात की गई है कि केवल किताबी ज्ञान ना हो, उसको आप अपने जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसमें भी आप अप्लाई कर सको, उसके लिए ये अप्रोच यहाँ पे अपनाई जा रही है। तो चेंजेस देखो, बताया जा रहा है कि वेल डिजाइंड कंसिडर किए जा रहे हैं, टेक्स्ट बुक में भी इसी तरीके से वेरिएशन भी किए जा रहे हैं। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जो है उसमें टीचर को ज़्यादा रोल मिलेगा। अब भाई सीधी बात है कि बोर्ड एग्जाम में आप देखते हो कि एक टीचर एक तरीके से खुद कॉम्पीट करने लग जाता है कि हाँ जो रिजल्ट ज़्यादा देगा वो टीचर अच्छा है। अब वहाँ पर देखने वाली बात होती है कि टीचर भी फिर वो पेपर ओरिएंटेड स्टडीज़ कराने की कोशिश करता है, तो उन पर भी प्रेशर होता है। तो बोला टीचर को और ज़्यादा रोल मिलेगा इस न्यू कैरी, ये इस, अगर हम नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क की बात करें इसमें। नेक्स्ट अगर बात करें तो देखो अभी की एजुकेशन सिस्टम में आपको पता आर्ट, साइंस, कॉमर्स, इनमें एक रिजिड बाउंड्रीज होती हैं। तो एक फंडामेंटल नॉलेज में जो चैलेंज आता है वो क्या रहता है कि कैसे सिचुएशन को डील किया जाए। जैसे एक सिंपल सी बात है, क्लाइमेट चेंज या एनवायरमेंटल क्राइसिस की हम बात करें, ठीक है, इसके बारे में पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी, इन सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ना ज़रूरी होता है। अब आप सोल्यूशन साइंस से भी निकालना चाहते हो, सोल्यूशन सोसाइटी की प्रैक्टिसेस को लेकर के भी निकालना चाहते हो, सोल्यूशन इकोनॉमिक्स में भी निकालना पड़ेगा कि ऐसी पॉलिसी बने जो कि क्लाइमेट चेंज को रोक सके, है ना। तो और, और साथ में आपने साइंटिफिक बेसिस पे आपको कुछ नई टेक्नोलॉजी भी इन्वेंट करनी पड़ेगी। तो इनके बीच में जब मिक्सिंग ही नहीं होगी, भाई सीधी बात है, एक बंदा फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ रहा है पर उसको क्लाइमेट चेंज के बारे में पता ही नहीं है, तो वो ऐसी क्या चीज़ डिजाइन कर देगा कि जिससे कि क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल कर किया जा सके। वो तो प्रॉफिट मेकिंग के ऊपर दिमाग ज़्यादा लगाएगा, है ना। तो वहां पर ज़रूरत है कि एक इंटीग्रेशन किया जाए। सिमिलरली बिजनेस स्टडीज़ की बात करें, बोलने को तो बिजनेस स्टडीज़ एक्स हम पढ़ाई जो होती है वो एक्सक्लूसिव कॉमर्स के स्टूडेंट्स करते हैं, पर बिजनेस स्टडीज में आप बिजनेस किसके साथ करते हो? ह्यूमंस के साथ ही करते हो। तो अगर आप ह्यूमन बिहेवियर को ही नहीं समझोगे तो बिजनेस स्टडीज को कैसे आप कैपिटलाइज कर पाओगे अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में? तो बोले ये चीज़ें समझने वाली होती हैं। इसके साथ में अगर देखा जाए तो आज के टाइम पे जब हम जिस एरा में जी रहे हैं, that is fourth industrial revolution period, जिसमें आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इनकी बात कर रहे हो, तो इसके बारे में कई रिसर्च पेपर ऐसे आ चुके हैं कि भाई हम ह्यूमैनिटीज़ को इंक्लूड करके चलेंगे ना टेक्नोलॉजी में, तब तो सही रहेगा, नहीं तो ये फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ह्यूमैनिटी के लिए बहुत बड़ा क्राइसिस क्रिएट कर सकता है। जैसे या ट्रांसफॉर्मर्स या ट्रांसपोर्टर्स, ये जो मूवीज आई हुई हैं हॉलीवुड की, जिनमें मशीनें लर्न करके और आदमी की हालत ख़राब कर देती हैं, मतलब वैसा हो जाएगा अगर आपने ह्यूमन को सेंटर में ना रख करके प्लान नहीं किया तो, मतलब सेंटर में ना रख के प्लान किया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। New Education Policy सीधी सी बात है, इसी बात पर ध्यान दे रही है कि हायर एजुकेशन सिस्टम को हमें कैसे भी करके इम्प्रूव करना है, ठीक है। मल्टीडिसिप्लिनरी अंडर ग्रेजुएट को एजुकेशन के बारे में भी New Education Policy जो है जो वो एनविसाज करती है और इसी चीज़ को प्रमोट करने की अभी कोशिश की जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर राइटर एडिटर ये बात भी बोलना चाह रहे हैं कि अभी के टाइम पे अगर अर्जेंट टास्क की बात करें तो देखो हमें रिफॉर्म्स जो भी लेके आना है वो इक्विटेबल मैनर में लाने होंगे। इसका मतलब ये कि हम अगर कोई भी स्पेक्ट्रम में या किसी भी तरीके से एजुकेशन सिस्टम में रिफॉर्म्स ला रहे हैं तो उसका इम्पैक्ट, उसके नेगेटिव इम्पैक्ट किसी पर्टिकुलर सेगमेंट को या किसी पर्टिकुलर ग्रुप पे नहीं पड़ना चाहिए, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। एजुकेशन मिनिस्ट्री के डेटा के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारे यहाँ पर लाखों ऐसी स्कूल्स हैं, हाई सेकेंड मतलब सेकेंडरी स्कूल, जहाँ पर सिर्फ एक टीचर पढ़ा रहा है। अब आप देखो कि एक तरफ तो मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहे हो और दूसरी तरफ जो स्कूल्स हैं वहाँ पर एक एक टीचर डिप्लॉयड है, तो कैसे इंप्लीमेंटेशन होगा प्रोग्राम का, तो इक्विटेबल मैनर में कैसे इंप्लीमेंट होगी ये पॉलिसी? आपको वहाँ पर रिसोर्सेज डिप्लॉय करने होंगे, पैसों की रिक्वायरमेंट है, पैसे एलोकेट करने होंगे, ठीक है। वैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी इन चीज़ों को एड्रेस कर रही है और ये जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क की हम बात कर रहे हैं इसमें भी यही है कि टीचर जो है उसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। और स्कूल एजुकेशन वाकई में रिफॉर्म्स की डिमांड कर रहा है और वो रिफॉर्म्स अब ये दिखते हुए आते हुए दिखाई दे रहे हैं, पर ये इंप्लीमेंट हो जाएं प्रॉपर, ये इंपॉर्टेंट बात रहती है। तो ये एजुकेशन वाले पॉइंट के अंडर में आर्टिकल था। नेक्स्ट आर्टिकल है building the blue economy. Article को लिखा अरुण प्रकाश जी ने। पहले हम मैप देखते हैं फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हम्म, देखो यहाँ पर आप मैप देख सकते हो, ये है इंडिया तमिलनाडु और ये इधर ऊपर वाला जो पोर्शन है इधर, ठीक है, ये है श्रीलंका का जाफना। इन दोनों एरियाज को सेपरेट करने वाली वाटर बॉडी है that is Palk strait. इधर बे ऑफ बंगाल, इधर गल्फ ऑफ मन्नार, दोनों को ज्वाइन कराती है और श्रीलंका और इंडिया को सेपरेट करती है, ठीक है। तो ऐसे में यहां पर पॉइंट क्या आ रहा है कि इंडियन जो फिशरमैन है वो चले जाते हैं कई बार श्रीलंकन टेरिटोरियल वाटर्स में, और कई बार श्रीलंकन जो फिशरमैन है वो इंडियन टेरिटोरियल वाटर्स में चले जाते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि उन लोगों को फिर वहाँ पे जेल में रख दिया जाता है, कैप्चर कर लिया जाता है, उनको ये समझा जाता है कि जासूस है, पता नहीं क्या करने आए हैं ये लोग। तो वो सिनेरियो जो क्रिएट होता है ना, उसको सॉल्व करने का एक तो, दूसरा कि फिशिंग जो है वो हमारे यहाँ पर ट्रेडिशनली हमेशा से एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी का पार्ट रहा है, तो क्यों ना हम फिशिंग के ऊपर और अच्छे से काम करें जिससे कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में बायलैटरल रिलेशंस भी अच्छे हों और साथ में क्या हो जाए कि हम जो Blue Economy है उसके बेसिस पे ग्रोथ भी ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें। तो अब समझते हैं पूरे आर्टिकल को। तो आर्टिकल को लिखा है अरुण प्रकाश जी ने। इनका ये कहना है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में फिशिंग को लेकर के हमेशा से डिस्प्यूट चलता रहता है, क्योंकि वहाँ पर होता क्या है ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, किस तरीके से इंडियन फिशरमैन वहाँ घुस जाते हैं श्रीलंका की तरफ, श्रीलंकन फिशरमैन इंडिया की तरफ आ जाता है, फिर उनको जेल में डाल दिया जाता है, वैसे प्रॉब्लम। फिर जब बायलैटरल इश्यूज को सॉल्व करने की बात आती है तभी ये फिशरमैन वाला मुद्दा हमेशा अटकता है। तो इंडो श्रीलंकन मैरीटाइम बाउंड्री को सॉर्ट करने के लिए दो एग्रीमेंट्स हुए 1974-76, जिसमें ये कहा गया था कि दोनों तरफ के फिशरमैन को बिल्कुल फ्रीडम है और आसानी से वो पाक स्ट्रेट के अक्रॉस जा करके और फिशिंग कर सकते हैं, मछलियां पकड़ सकते हैं। पर क्या होता है कि श्रीलंका में जिस तरीके से इंटरनल स्ट्राइफ्स क्रिएट होती हैं, इंटरनल इश्यूज क्रिएट होते हैं, ठीक है, जहां पर श्रीलंकन तमिल्स हैं वो डिमांड करते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑटोनॉमी दी जाए या हमें एक सेपरेट ऑटोनॉमस रीजन दे दो जाफना वाला, जो तमिलनाडु की तरफ है, अभी हमने मैप देखा था। तो इस तरीके से होता क्या है कि श्रीलंका में सिविल वॉर स्टार्ट हो जाता है। अब एक तरफ तो श्रीलंका में सिविल वॉर स्टार्ट हो गया, जहां पर जाफना में रहने वाले जो श्रीलंकन तमिल्स हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश की गई श्रीलंकन गवर्नमेंट के द्वारा, और दूसरी तरफ जो इंडियन तमिल्स हैं, जो फिशरमैन हैं, वो आराम से दूर दूर तक जाकर के आ रहे हैं, कहां तक, श्रीलंकन टेरिटोरियल वाटर्स तक। तो फिर वहां पर ये प्रॉब्लम आने लग गई कि जी ये जो 1974-76 के एग्रीमेंट्स हैं, इनके बेसिस पे श्रीलंकन जो फिशरमैन है वो तो पाक स्ट्रेट में जाकर के फिशिंग नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वहां पर रेस्ट्रिक्शंस लगा दी थी सिविल वॉर की वजह से श्रीलंकन तमिल्स पे या जाफना वाले रीजन में रहने वाले लोगों पे कि अब आप कहीं नहीं जाओगे। पर वहीं पे दूसरी तरफ इंडियन फिशरमैन है वो आसानी से जा जा करके और श्रीलंका की टेरिटरीज में जाकर फिशिंग करते थे। बोलो उसकी वजह से श्रीलंका को डिस्टेबलाइज करने में बहुत काम किया, इस वजह से फिर बाद में प्रॉब्लम्स होने लग गई और इंडियन फिशरमैन जो हैं उनको अब पकड़ के जेल में डालना शुरू कर दिया गया। और इसी के चलते बहुत बार फैटल शूटिंग्स भी हुई है जिसमें इंडियन फिशरमैन की डेथ हो गई और नेवी के साथ में लेकर भी इश्यूज क्रिएट होते हैं। श्रीलंकन नेवी आती है, कैप्चर करके ले जाती है इंडियन फिशरमैन को, और बायलैटरल इश्यूज में भी ये हमेशा एक इशू बना रहता है, ठीक है।
अब देखो फिश स्टॉक की बात कर लो, राइजिंग फ्यूल कॉस्ट की बात कर लो और ग्रोइंग टेंशंस जिस तरीके से सिनेरियो अभी ग्लोबल हम देख रहे हैं वो, और फिशिंग कम्युनिटी की बात कर लो, तो दोनों कंट्रीज की जो कम्युनिटीज हैं श्रीलंका और इंडिया की, बहुत ज़्यादा क्राइसिस से गुजर रही है, क्योंकि दोनों के पास में इतने ज़्यादा एडवांस्ड ना तो टूल्स हैं जिससे ये फिशिंग के लिए जा सके, पैसे की जितनी ज़रूरत है जिससे कि वो अच्छी क्वालिटी के बड़े ships, high technology based ships खरीद सके, वो भी नहीं है। तो हो क्या रहा है कि एक तरीके से दोनों के फिशरमैन कमज़ोर भी हैं और मजबूर भी हैं, और इसका नुकसान फिर उन फिशरमैन कम्युनिटी को उठाना पड़ता है। तो ऐसे में इंडिया और श्रीलंका ने जो नेग्लेक्ट किया है इस कम्युनिटी का या इस इंडस्ट्री का, उसका खामियाजा दोनों को टाइम टू टाइम भुगतना पड़ता है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सजेशन जो है वो पिक किया जा रहा है कि 1979 में सोवियत यूनियन के एडमिरल हुआ करते थे गोर्शको, उन्होंने अपनी book sea power of the state के में लिखा था क्या कि फिशिंग फ्लीट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे कि अगर आपके पास में बहुत सारे जहाज हैं मछलियों को पकड़ने के, तो आप अपनी जनता का पेट भर सकते हो और वो भी प्रोटीन रिच डाइट्स हैं। दूसरी चीज ये बोली कि अगर आपके पास में फिशिंग फ्लीट है तो आप क्या कर सकते हो कि उन फिशिंग वेसल्स को, जहाजों को आप कब कल को ना जरूरत पड़े तो आप अपनी नेवी में भी यूज कर सकते हो। जैसे कि अटैक हो जाए तो अटैक को कॉम्बैट करना है, या कोई स्पाई करना है, कुछ भी करना है, या पोर्ट डिफेंस करना है, किसी भी तरीके से किया जा सकता है। बोले ये जो काम, काम है, इस पॉइंट को हमें यहाँ पर समझना होगा कि कैसे हमें फिशिंग फ्लीट को राइज करना होगा। इस बात को चाइना ने बड़ा सीरियसली लिया और चाइना आज देखो वर्ल्ड का आप देख लो फिशरी सुपर पावर बन के इमर्ज होके आया है। ठीक है, चाइना ने 1985 में इस चीज पर काम करना शुरू कर दिया था, फिशिंग फ्लीट है उसको राइज कर दिया और दूर दूर तक ओपन सीज में जा जा करके और वहां पर फिशिंग करवाता है चाइना अपने फिशरमैन से। तो इससे क्या होता है, एक तो फूड इंटेक जो होता है, चाइना एक टाइम ऐसा आ गया था जब नेट इंपोर्टर बन गया था, आज चाइना बहुत बड़ा प्रोड्यूसर बन के इमर्ज होके आया है। ठीक है, इससे क्या है कि एक तो चाइना इंडिपेंडेंट हुआ और दूसरा एक्सपोर्टर हो गया और खुद की एक, एक स्ट्रॉन्ग एक कंट्रोल भी बना पाया अपने वाटर्स में। तो यहाँ पर हमें इसी चीज़ को समझना होगा कि कम से कम हम हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में तो जाकर के ये प्रॉपर फिशिंग का जो सिस्टम है उसको हम ग्रो करवाएं, जो फिशरमैन कम्युनिटी है उनको हम सपोर्ट प्रोवाइड करें। ठीक है, चाइना तो अपनी दादागिरी चला रहा है साउथ, साउथ चाइना सी में, आपको पता है ना कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स में जा जा करके फिलीपींस, वियतनाम इनके में, और वहाँ पर फिशिंग करवाता है और वहाँ पर वो कंट्रीज बोलते रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, खैर हम किसी की सॉवरेनिटी को खतरे में डालने की बात नहीं कर रहे हैं, पॉइंट हमारा यहाँ पर यही आ रहा है कि हमें हमारी डेवलपमेंट्स पर ध्यान देना होगा। फिशिंग की बात करें तो हमें देखो अफोर्डेबल तो हमेशा से रही है, क्योंकि ट्रेडिशनली फिशरमैन्स ने ये काम करते करते रहे हैं वो हमारे यहाँ पे।
और फिशिंग की वजह से प्रोटीन डाइट भी अच्छी खासी रही है और हमारे यहाँ पर हंगर और मालन्यूट्रिशन को कंट्रोल करने में फिशिंग ने हेल्प भी की और, और हम ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हैं इस पर्टिकुलर सेक्टर को। ठीक है, अगर हमारे यहाँ पर देखें तो क्यों फिशिंग डेवलप नहीं हो पाई है proper as compare to other countries like China, तो क्यों है? देखो हमारे यहाँ पर मरीन फिशरी ज़्यादातर आर्टिसनल सेक्टर रहा है। इसका मतलब जिसमें पुअर स्मॉल स्केल फिशर, जिनके पास में पैसा बहुत कम है, जिनके पास छोटी छोटी बोट्स हैं, वो फिशिंग करते हैं। हमारे यहाँ पर मरीन एरियाज की बात करें तो बोला वहाँ पर थोड़ा पैसा अगर लगा दिया जाए ना तो बहुत बेनिफिट हो। इंडिया में जितनी फिशिंग होती है ना उसका केवल दो परसेंट ही फिशिंग करते हैं या आर्टिसनल फिशर्स, जबकि अट्ठानवे परसेंट तो मैकेनाइज्ड और मोटर क्राफ्ट से होता है। अब आप देख लो, जबकि डोमिनेट भी यही करते हैं। इसका मतलब क्या आ रहा है, प्रोडक्टिविटी नहीं आ रही है। ठीक है, अभी तक हमने इसको प्योरली ट्रेडिशनल एक्टिविटी के तौर पे कंसिडर किया हुआ है, फिर ये कॉमर्शियल एंटरप्राइज के तौर पे इमर्ज होके आया, और फिर उसके बाद में आज अगर देखें तो इंडिया वर्ल्ड का लीडिंग या फिर largest sea food exporting nation बन भी चुका है। पर जिस अप्रोच के साथ हमें काम करना चाहिए उस अप्रोच में कुछ कमियां रह रही हैं। आज पंद्रह मिलियन, लगभग डेढ़ करोड़ फिशर्स हैं या फिश फार्मर्स हैं जिनको प्राइमरी लेवल पे जॉब मिलती है, और मतलब वैल्यू चेन, जैसे मान लो मछली पकड़ लिया, मछलियों को फ्रोजन फिश हैं उनको एक्सपोर्ट करना है, उसकी अगर बात करें तो और जॉब्स मिलती हैं। ठीक है, तो डाउनस्ट्रीम एंड अपस्ट्रीम दोनों जगह पे देखो तो फिशिंग अच्छी खासी जॉब दे रही है। अब बात ये आती है कि हमें डीप वाटर फ्लीट्स में इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। इसका मतलब ऐसे फिश, ऐसे जहाज तैयार करने होंगे, ऐसा हमें सपोर्ट देना होगा फिशर्स को जो जाकर के मछलियां पकड़ें और उनको ये ना सोचना पड़े कि हाँ जी हम किसी दूसरे कंट्री की टेरिटरी में तो नहीं घुस गए हैं, क्योंकि आपको पता है फिजिकल बॉर्डर तो देखो होती नहीं है जो भी इंटरनेशनल वाटर्स होते हैं उनमें। ठीक है, अब वहाँ पर तो केवल आइडियाज़ ही रहते हैं कि हाँ जी हम ना अपनी कोस्टल लाइन से इतने डिस्टेंस पे आ गए, अब ज़्यादा क्रॉस कर देंगे तो श्रीलंका के वाटर्स में घुस जाएंगे, श्रीलंका की टेरिटरी में घुस जाएंगे। तो उस चीज़ के लिए उनको updated new technology based vessels provide किए जाएं। नहीं तो क्या होता है कि श्रीलंका और पाकिस्तान जैसे जो कंट्रीज़ हैं वो वहाँ के जो फिशरमैन हैं जिनके पास में अगर हमारे से थोड़ा कंपैरेटिवली अच्छे टूल्स अवेलेबल हैं तो वो फिर हमें कहीं ना कहीं हमारे रिसोर्सेज को भी एक्सप्लॉइट कर जाते हैं। तो ऐसे में हमें सोच समझ करके काम करना होगा। आज ये कंट्रीज जो हमारे नेबरहुड हैं वो illegal, unregulated and unreported fishing करते हैं, मतलब चुपचाप आते हैं फिशिंग की इंडियन वाटर्स में और चलो निकल गए। तो हमें इस चीज़ को सीरियस लेना होगा, हमें टूल आ, मतलब हमें काम करना होगा इस चीज़ पे। वैसे तो इंडिया लीडिंग रोल प्ले कर रहा है इंडो पैसिफिक कंट्रीज में कि भाई किस तरीके से आई यू यू प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जाए। आई यू यू का मतलब आप ध्यान रख लोगे, illegal, unregulated and unreported fishing. इसको रोकने के लिए इंडिया पूरी कोशिश कर रहा है और एफर्ट भी अपनी तरफ से डाल रहा है। तो यहाँ पर चार इंपॉर्टेंट पॉइंट सजेस्ट किए जा रहे हैं राइटर के द्वारा, वो समझते हैं।
उन चार पॉइंट को समझने से पहले एक तो ये बताया जा रहा है कि हमारे यहाँ पर ज़्यादातर एक्सपोर्ट किसका होता है, फ्रोजन या चिल्ड फॉर्म में जो फिश होती है उनका। बोले इसकी बजाय रेडी टू ईट या रेडी टू कुक फॉर्म में जो मरीन प्रोडक्ट है उसको अगर हम बेचेंगे तो शायद ज़्यादा महंगा बेच पाएंगे। इसका मतलब फिशरी में हमें प्रोसेसिंग में और पैसा इन्वेस्ट करवाना होगा। अब चार सजेशन और दे रहे हैं। सबसे पहला तो सजेशन ये है कि मैकेनाइजेशन और मॉडर्नाइजेशन होना चाहिए, लेटेस्ट वेसल्स होने चाहिए और मशीन बेस्ड वेसल्स होने चाहिए जिससे कि वो दूर तक जाकर फिशर फिशिंग कर सके। इसमें इलेक्ट्रॉनिक फिश डिटेक्शन डिवाइसेस होने चाहिए। इसके अलावा जो आर्टिशनल फिशर्स हैं, जो पैसे वाले नहीं हैं, गरीब हैं, उनकी सहायता करे सरकार। तो पहला काम तो हो गया ये। दूसरा ये पॉइंट बता रहे हैं कि हमें डीप वाटर फिशिंग फ्लीट तैयार करनी होगी। इसमें एक मदरशिप हो, मदरशिप का मतलब बड़ा जहाज जिसमें मेडिकल फैसिलिटी, फ्यूल, ये सारी व्यवस्था रहे और फिर उस मदरशिप के साथ साथ में और छोटे शिप्स चलें, वेसल्स चलें, जिनका काम रहे मछली को पकड़ने का। अब ये मदरशिप का क्या काम होगा कि फ्यूल की रिक्वायरमेंट है, मेडिकल फैसिलिटी की रिक्वायरमेंट है, प्रिजर्वेटर की रिक्वायरमेंट है, स्टोरेज की रिक्वायरमेंट है, वो करता रहे। तो एक साथ एक लंबे समय के लिए टूर पे निकले। ये आइडिया पिक किया गया है चाइना से, जहां पर चाइनीज शिप्स हैं वो एक बार निकलते हैं तो कई महीनों या कई बार तो एक एक साल से शिप फिशिंग करके फिर आते हैं। तो बोला उस तरीके का अप्रोच हमें अपनानी होगी। ठीक है, दूसरा ये हो गया। फिर नेक्स्ट अप्रोच जो बताई जा रही है, सेकंड हो गई है, मदरशिप कॉन्सेप्ट दे दिया आपको, मेडिकल ये। इसके अलावा मॉडर्न फिशिंग हार्बर्स हमें तैयार करने होंगे, ठीक है, जिससे कि जैसे ही फिशिंग करके कोई जहाज आए तो उससे फिशेस को निकाल लें, वहाँ वहीं पे प्रोसेस हो जाए, वहीं पे सारा काम हो जाए और फिर इस चीज़ को हम एक्सपोर्ट कर दें वहीं की वहीं पे। तो इस तरीके से तीन चार पॉइंट्स मेन मेन यहाँ पे हाईलाइट किए, थोड़ा और ध्यान से आप देख लेना। तो ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सितंबर 2020 में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना फ्लैगशिप स्कीम भी लॉन्च की है, जिसमें इंडिया में फिशिंग सेक्टर को सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तौर पे कंसिडर करने, मतलब डेवलप करना है कि हाँ जी आज के टाइम पे जो फिशर्स जिस तरीके से कमा रहे हैं वो उनकी ट्रेडिशन कंटिन्यू रहे और उनको कमाने में प्रॉब्लम नहीं आए। इस स्कीम के अंडर में लगभग बीस लाख बीस हजार करोड़ रुपए का डेडिकेटेड फंड है, ठीक है। तो इसमें क्यों ना हम इंडो श्रीलंकन फिशिंग कॉपरेशन के बेसिस पे एक तो ये काम करें। भाई सीधी बात है कि आपने स्कीम तो चला रखी है, श्रीलंकन गवर्नमेंट के साथ एंगेज कर लो तो ये पाक स्ट्रेट वाले एरिया में प्रॉब्लम आती है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। दूसरा, इंडिया इस तरीके से अगर लीड रोल प्ले करेगा, नेबरिंग कंट्रीज को भी इंक्लूड करेगा, तो सागर जो इनिशिएटिव है, ठीक है, उसमें जिसके फुल फॉर्म है security and growth for all in region, उसमें भी एक पॉजिटिव मैसेज आएगा कि हाँ इंडिया सबको साथ लेकर के चलना चाहता है। तो इस तरीके से एक Blue Economy के पॉइंट ऑफ व्यू से फिशिंग को हमें promote, marine fishing particularly marine fishing को हमें प्रमोट करना चाहिए। तो ये थे राइटर के खुद, खुद के अपने कुछ सजेशंस।
नेक्स्ट आर्टिकल है राइट्स ऑफ द ऑपोजिशन। देखो आर्टिकल को मनीष तिवारी जी ने लिखा है। अभी क्या सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन लगाई 14 ऑपोजिशन पार्टीज ने एक साथ मिलके, और क्या कहा कि जिस तरीके से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का सरकार के द्वारा यूज किया जा रहा है ऑपोजिशन को सप्रेस करने के लिए, बोलो उसके लिए कोई गाइडलाइन इशू की जाए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अब ये 14 पार्टीज में कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टी थी उनके नाम यहाँ पर आप देख सकते हो। अब बात आती है सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी केयरफुली अपना स्टेटमेंट दिया, बोला कि देखो ये मुद्दा है पॉलिटिकल, इस मुद्दे पर जब तक पूरा अच्छे से डिबेट नहीं होगा तब तक हम हमारी तरफ से कोई गाइडलाइन इशू नहीं कर सकते। पर हाँ, कोर्ट ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट दी है, वो ये कि पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो सिटीजन्स हैं, है ना, और सिटीजन्स पे जो कानून लागू होते हैं वही पॉलिटिकल लीडर्स पे लागू होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पॉलिटिकल लीडर्स को कानून में कहीं पर भी कोई भी इम्यूनिटी नहीं मिलती है, समझ रहे हो। तो ये पॉइंट क्या कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से ये बात कह दी कि जो सिटीजन्स को प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए वही पॉलिटिकल लीडर्स को मिलनी चाहिए। जिस आधार पर, जिस बेसिस पे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज किसी भी सिटीजन के खिलाफ कार्रवाई करती है, तो बोला उसी तरीके से किसी भी पॉलिटिकल इंडिविजुअल के खिलाफ में भी काम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली रूल ऑफ लॉ की आप बात करते हो, equality before law, equal protection of law की बात करते हो, राइट, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग। तो सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी तरफ से कह दिया कि पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको इम्यूनिटी नहीं मिलती है कि हाँ जी वो पॉलिटिकल लीडर है, पॉलिटिकल लीडर पहले सिटीजन है, तो सिटीजन को जो ट्रीटमेंट मिलेगा वो मिलेगा। फिर बात रही ये कि हाँ जी कि पॉलिटिकल लीडर्स को इस तरीके से टारगेट करके कभी तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वो सवाल करता है, जेल में डाल देता है, कभी सीबीआई, तो बोला हाँ इस पे एक प्रॉपर डिबेट हो सकता है। अब फिर राइटर हैं अलग अलग एंगल से अलग अलग पॉइंट्स बोल करके ये बोलना चाह रहे हैं कि किस तरीके से ऑपोजिशन को जो है वो सप्रेस करने की कोशिशें की जा रही है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि एक डेमोक्रेसी में ऑपोजिशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि हम जिस तरीके से बात करते हैं कि भाई एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, ये तीनों एक दूसरे को चेक एंड बैलेंस करते हैं। तो जुडिशरी तो चलो ठीक है कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अकॉर्डिंग उसके एनफोर्समेंट को, को अप्लाई करने की कोशिश करती है, पर एग्जीक्यूटिव्स पे जो लगाम लगाने का काम है वो मेनली लेजिस्लेचर करती है। अगर हम नॉर्मल सर्कमस्टांसेस की बात करें, अगर केस जुडिशरी में नहीं गया तो। अब लेजिस्लेचर कैसे अकाउंटेबिलिटी फिक्स करेगी एग्जीक्यूटिव्स का, वो तरीका होता है जब वहां पर रूलिंग पार्टी के जो अगेंस्ट में बैठने वाले जो ओपोजिशन के लीडर्स होते हैं वो सवाल पूछते हैं, पॉलिसी में कमियां निकालते हैं, कुछ सजेशन देते हैं वो। तो बोला ओपोजिशन का प्रॉपर काम करना, ओपोजिशन को प्रॉपर फ्रीडम मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। फिर राइटर कंसर्न शो कर रहे हैं कि पेगासस स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर जो है वो पॉलिटिशियन हो, जर्नलिस्ट हो, राइट राइट एक्टिविस्ट हो, सिविल राइट एक्टिविस्ट हो, किसी के भी अगर देखें तो कईयों के फ़ोन को इन्फेक्ट किया है इस पेगासस स्पाईवेयर ने।
ठीक है, तो इसमें ये एलिगेशन है कि गवर्नमेंट ने ये मतलब स्पाईवेयर है वो ये इंस्टॉल करवाया है। ठीक है, जिसमें ये था कि जिस ग्रुप के द्वारा ये पेगासस स्पाईवेयर बनाया हुआ है, इजरायली ग्रुप है, उसका ये कहना है कि हम ये केवल स्पाईवेयर जो है, जासूसी करने वाला सॉफ्टवेयर है, ये केवल हमने सोवरेंस को ही सेल किया है, इसका मतलब गवर्नमेंट्स को ही सेल किया है। तो यहाँ पर एक तो ये है कि भाई स्पाईवेयर अप्लाई किए जा रहे हैं स्मार्टफोन्स को, लैपटॉप्स को, इनको ट्रेस किया जा रहा है। फिर तो इस तरीके से क्या हो गया, ऑपोजिशन, कोई भी रूलिंग पार्टी या गवर्नमेंट के खिलाफ में आवाज उठाता है तो उसको दबाने की कोशिश की जा रही है। फिर ड्यूक यूनिवर्सिटी के पॉलिटिकल थ्योरिस्ट रहे हुए हैं जिनका नाम है अलेक्जेंडर एस कृष्णर, उनके द्वारा एक कॉन्सेप्ट दिया गया लेजिटिमेट ऑपोजिशन। तो ये लेजिटिमेसी कब मिलती है भाई, सीधी सी बात है, रूल ऑफ लॉ है, इसका मतलब कानून के सामने सब बराबर हैं। अब आप एक चीज बताओ कि अगर कोई पार्टी चुनाव नहीं जीत पा रही है, कुछ इलेक्शन कुछ कैंडिडेट जीत करके ऑपोजिशन में बैठ रहे हैं, तो उनको वोट जो मिले हैं वो जनता के बिहाफ में मिले हैं। तो बोलो वहां पर उनका रोल होता है कि गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी सेटल करे। ठीक है, रूलिंग स्टैब्लिशमेंट है, उनका जो कोई भी इन्फ्लुएंस है उसको काउंटर कर सके कि हाँ भाई कहीं यूनिलैटरल तरीके से तो काम नहीं हो रहा है। तो एक ये कोटेशन दिया जा रहा है। फिर गवर्नमेंट की पावर को और इनको एजेंसीज को चेक करने का काम ऑपोजिशन का होता है, इसलिए ऑपोजिशन के पास फ्रीडम होनी चाहिए या फिर राइट होने चाहिए उनके। फिर बताया जा रहा है कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग करके उनको पनिश कर दिया जाता है। और हमारे यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि अगर किसी के खिलाफ कोई कानून भी मतलब केस भी दर्ज हो गया ना, तो उस केस में से निकलने में ही आधी जिंदगी बीत जाती है कईयों की। तो, तो बोला हमारे तो लीगल आर्किटेक्चर ही ऐसा है कि उस लीगल आर्किटेक्चर में कोई अपने आप को निर्दोष भी साबित करने की कोशिश करे तो आधी जिंदगी तो उसी में कट जाती है, बोलो वो खुद एक पनिशमेंट है। ठीक है, हमारे यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी का इनके ऊपर बोला ओवर एम्फेसाइज किया जा रहा है, जिसकी वजह से बोलने का मौका नहीं मिल रहा है ऑपोजिशन को। खैर ये बात तो देखो सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंट वर्डिक्ट में भी बोला है, जैसे वो मीडिया वन वाला, वन मीडिया या मीडिया वन वाला जो केस था केरला वाला, उसमें बोला ना कि आप हर एक के कंटेक्स्ट में नेशनल सिक्योरिटी का नाम लेकर के आप मीडिया हाउसेस के ऊपर बैन नहीं लगा सकते हो। ठीक है, तो वो चीज़ यहाँ पे रिकॉल कर रहे हैं राइटर। फिर बात आ रही है कि डेमोक्रेसी तभी सर्वाइव करती है जब ऑपोजिशन सर्वाइव करता है, बिना ऑपोजिशन के डेमोक्रेसी सर्वाइव करे ये बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। फिर इसके अलावा रॉबर्ट दाल दहल, उनके द्वारा कही हुई बात यह है कि ऑपोजिशन अगर एब्सेंट है तो फिर डेमोक्रेसी एब्सेंट है। इसके अलावा ये कहा है कि अभी रिसेंट जिस तरीके से राहुल गांधी का जो कन्विक्शन हुआ है, ठीक है, जिसकी वजह से उनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की पोजीशन है वो कोलैप्स कर गई, डिस्क्वालीफाई कर दिया, जो कि सुप्रीम कोर्ट का लिली थॉमस केस के बेसिस पे डिसाइड हुआ है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने लिली थॉमस केस में क्या बोल दिया कि representation of people act of 1951 के बेसिस पे जो सेक्शन 8 क्लॉज 4 है, ठीक है, जिस सेक्शन 8 के बेसिस पे डिस्क्वालिफिकेशन हुआ है वो डिस्क्वालिफिकेशन इमीडिएटली अप्लाई हो जाएगा जैसे कन्विक्शन स्टेटमेंट आ गया। जबकि सेक्शन 8 क्लॉज 4 क्या कहता है कि एक इंडिविजुअल जो कि पॉलिटि मतलब लेजिस्लेटर है, मतलब लॉ मेकर है, चाहे वो एमएलए हो चाहे एमपी हो, उस इंडिविजुअल का मेंबरशिप डिस्क्वालीफाई नहीं होगा जब तक कि उसकी अपील खारिज ना हो जाए। अपील करने का मौका दिया जाता है। अब जैसे सूरत कोर्ट ने है 30 दिन का टाइम दिया है राहुल गांधी को अपील करने का, ठीक है, तो वो अपील करने करने का टाइम जो था बोलो उसके बाद में डिस्क्वालिफिकेशन होना चाहिए था, ये सेक्शन 8(4 ये कहता है। पर लिली थॉमस में क्या कह दिया, बोला ऐसा कुछ नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जैसे ही कन्विक्शन हो गया, ऑर्डर डिक्लेयर हुए, उसके अगले ही दिन डिस्क्वालिफिकेशन के ऑर्डर डिक्लेयर कर दो, इमीडिएट इफेक्ट से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। तो राइटर यहाँ पर बोलना चाह रहे हैं कि बोले ये जो प्रोटेक्शन है सेक्शन 8 क्लॉज 4 के बेसिस पे, बोले ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को फिर से मिलनी चाहिए, इसके लिए जुडिशियल रिविजिट होना चाहिए, ठीक है। इससे क्या है कि एक इंडिविजुअल का कन्विक्शन अगर होता भी है डिफेमेशन के या किसी मुद्दे को लेकर के और डिस्क्वालीफाई अगर होता भी है तो उसको अपील करने का जितना टाइम मिला हुआ है कम से कम उतने दिन तक तो उसको एमपी रहने दिया जाए, एमएलए रहने दिया जाए। ये पॉइंट यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर ऑपोजिशन के अधिकारों के लिए प्रोफेसर सुजीत चौधरी, उनका ये कहना है कि राइट्स होते हैं ना एक इंडिविजुअल लेजिस्लेटर के, उससे भी ज्यादा कहीं इंपॉर्टेंट होती है ऑपोजिशन के राइट्स। अब ऑपोजिशन में कोई एक इंडिविजुअल तो होता नहीं है, तो ऐसे में ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो कि इलेक्टेड हैं पर वो सरकार नहीं बना पा रहे हैं, तो ऐसे में वो ऑपोजिशन में बैठ रहे हैं, तो उनको अधिकार मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे बताई जा रही है, ठीक है जी। बचे हुए दो एक दो आर्टिकल्स हैं वो हम बाद में देख लेंगे। एक आर्टिकल हमने जो शुरुआत में बोला था वो भी नहीं डिस्कस किया, मैं कवर कर दूंगा इस वीडियो में। तो देखो इतना ही है। Thank you very much.